सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो फाइनली दोस्तों SSB Tradesman छह सौ तिरानवे पोस्टों का ट्रेड टेस्ट और डॉक्यूमेंट का एडमिट कार्ड आ गया, समझ गए। और 10 अप्रैल से आप लोगों का ट्रेड टेस्ट और साथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट है। तो दोस्तों आप लोगों को किस सेंटर पर बुलाया गया है, किस डेट में, इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, ताकि जो नए जो बच्चे हैं जहां पर आप ही के डेट में यदि उसी सेंटर पर आपका या उन बच्चों का, जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं हुआ होगा, तो सब एक साथ में मिलकर जा सकते हैं। तो इसीलिए दोस्तों काफी स्टूडेंट ने हमें कमेंट किया कि एक वीडियो बनाइए डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, साथ में उनमें यह भी बता दीजिए कि जो अभ्यर्थी पास हुए हैं, जिनका एडमिट कार्ड आया है, तो किस सेंटर पर, किस राज्य में उनका सेंटर दिया गया है, इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों कमेंट कर दीजिए और डेट किस डेट में आपको दिया गया है ये डेट भी आप लोग कमेंट कर दीजिएगा एक साथ। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप लोगों को सेंटर पर कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चेक होगा। यदि आपके पिताजी के नाम में, आपके माताजी के नाम में, आपके जन्म तिथि में या आपके नाम में एडमिट कार्ड और डॉक्यूमेंट से नाम मिसमैच है तो क्या आपको बाहर निकाल दिया जाएगा? इसके लिए हमें क्या उपाय करना है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लेकर जाना है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जरूरी है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेगा या नहीं लेगा, सारी चीजें एक साथ। साथ में दोस्तों 10 अप्रैल से इस चैनल पर आप लोगों को लाइव रिव्यू मिल जाएगा। और दोस्तों एक चीज बता दें कि हमारे जितने भी प्यारे स्टूडेंट हैं, आप लोगों से एक आग्रह निवेदन है कि जितने भी अभ्यर्थियों और जितने भी अभ्यर्थी शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, प्लीज आप लोग ट्रेड टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्किप मत कीजिएगा, मत छोड़िएगा दोस्तों, कट ऑफ इस बार कम जाएगा। तो चलिए दोस्तों आइए जानते हैं इस वीडियो में, यदि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किए हैं तो देखिए आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर अपने मोबाइल फोन में और यहाँ पर आप लोगों को टाइप करना है एस एस बी रिक्ट, समझ गए, एस एस बी रिक्ट। जैसे यहाँ पर आप डालिएगा तो एस एस बी का वेबसाइट आ जाएगा। एस एस बी के वेबसाइट आने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लोगों का एडमिट कार्ड आ गया है, देख लीजिए डाउनलोड एडमिट कार्ड। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना एडमिट कार्ड जो है, यहाँ से आप अपना देख लीजिए download admit card, registration ID, password और कैप्चा कोड डाल के आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड यहाँ से कर लेंगे। समझ गए दोस्तों, तो यहाँ से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। अब रही बात कि डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, क्योंकि दोस्तों पिछले बार भी जब सेंटर पर गए थे तो हमें बहुत सारी चीजें वहां पर देखने को मिली थी। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, रही बात डॉक्यूमेंट का, तो जो डॉक्यूमेंट आपका चेक होगा 10 अप्रैल को, दस जीरो चार दो हजार तेईस, सॉरी दो हजार चौबीस, समझ गए दोस्तों, 2024। तो दोस्तों आप लोगों से हम फिर आग्रह करते हैं कि आपका सेंटर कहाँ हुआ है, किस राज्य में हुआ है, अपने सेंटर का नाम और किस डेट में आपका टेस्ट है, इस वीडियो के नीचे सब कमेंट कर दीजिए। अब देखिए ये पहला आपका एडमिट कार्ड हो गया, जो आपका एडमिट कार्ड चेक होगा। इसके बाद दोस्तों सबसे जरूरी आपका आधार कार्ड है, समझ गए, आधार कार्ड। यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो कोई आईडी प्रूफ लेकर जाइए जिसपे आपका जन्म तिथि मेंशन हो, समझ गए, जन्म तिथि मेंशन हो। इसके बाद तीसरा नंबर डॉक्यूमेंट है आपका टेंथ का मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र, जिसे हम प्रोविजनल कहते हैं, मूल प्रमाण पत्र। टेंथ का मार्कशीट ले लीजिए, देखिए टेंथ का मार्कशीट ले लीजिए, एडमिट कार्ड ले लीजिए और मूल प्रमाण पत्र लीजिए टेंथ का, समझ गए दोस्तों। इसके बाद चौथा सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, समझ गए दोस्तों, कास्ट सर्टिफिकेट सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट है, जाति प्रमाण पत्र, इसी के आधार पर आपका कटऑफ तय होता है, समझ गए दोस्तों। कास्ट सर्टिफिकेट जो किसका बना होना चाहिए, जो बना होना चाहिए भारत सरकार का, जो तो जनरल है उनके लिए तो लगेगा नहीं, लेकिन एक चीज जान लीजिए, बहुत सारे बच्चे जो जनरल है, जो यूआर है, वो क्या करते हैं तो वह ईडब्ल्यूएस बना लेते हैं, ईडब्ल्यूएस। तो जो भी ईडब्ल्यूएस वाले हैं अपना ईडब्ल्यूएस लेकर जरूर जाइएगा, समझ गए। जो भी ईडब्ल्यूएस वाले हैं अपना ईडब्ल्यूएस लेकर जरूर जाइएगा, नहीं तो भाई समझ लीजिए फिर क्या होगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर आ गया रेसिडेंटल सर्टिफिकेट, समझ गए, रेसिडेंटल सर्टिफिकेट, रेसिडेंटल जिसे हम बोलते हैं क्या, रेसिडेंटल का आवासीय प्रमाण पत्र। ये आवासीय प्रमाण पत्र कम से कम दो से तीन महीना का होना चाहिए, ऐसा नहीं कि 2021-22 का आप लेकर जाइए। इसके बाद पांचवा डॉक्यूमेंट है आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। क्या है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, समझ गए दोस्तों, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अब ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है हम आप लोगों को पहले भी बताइए, यदि आप कुक से हैं तो कुक वाले बनवाएंगे होटल से, यदि आप बार्बर वाले हैं तो द-, अ, क्या कहते हैं नाई के दुकान से बनाएंगे, यदि आप वाटर कैरियर वाले हैं तो कुक के दुकान से बनाएंगे, यदि आप वाशरमैन वाले हैं तो कपड़े वाले के धुलाई के दुकान से आप अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट 2021 से लेकर 2022 का बना होना चाहिए, समझ गए। 2023 का कोई मत बनवा के लेकर जाइएगा, नहीं तो आपको रिजेक्ट कर देगा, सिग्नेचर उस पर 2022 का ही होना चाहिए। इसके बाद आप लोगों को छठा डॉक्यूमेंट जो आता है, हमने आप लोगों को बता दिया कि भाई एडमिट कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, टेंथ का मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट जो सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट है। और एक चीज समझ लीजिए, कास्ट सर्टिफिकेट में यदि आपको कास्ट सर्टिफिकेट वहां पर एक्सेप्ट नहीं होगा तो आपको कोई भी समय नहीं मिलेगा कि आप जाइए 10 दिन के बाद जमा कराइए, वहां से सीधा आपको रिजेक्शन स्लिप दे दिया जाएगा, समझ गए दोस्तों। तो इस तरह का काम आप लोगों को नहीं करना है, तैयारी में आप लोगों को लगे रहना है और सब अपना अपना डॉक्यूमेंट तैयार करवा लीजिए। कास्ट सर्टिफिकेट सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट है, रेसिडेंटल सर्टिफिकेट, और जितने भी डॉक्यूमेंट है, जितने भी ये डॉक्यूमेंट है, सब पे आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपके माताजी का नाम और आपका डेट ऑफ बर्थ, ये चारों चीज सेम होना चाहिए। आपके एडमिट कार्ड पे यदि आपका नाम रमेश है तो यहाँ आधार कार्ड पे भी आपका नाम रमेश ही होना चाहिए, समझ गए। मैं यहाँ आप लोगों को बता दे एक चीज की दोस्तों, जानकारी आप लोगों को दे दे कि मेरे प्यारे भाइयों, आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में स्पेलिंग चेक किया जाएगा, समझ गए, स्पेलिंग पूरा का पूरा हमने आपको बता दिया कि नेम।
father name, mother name और डेट ऑफ बर्थ, ये चारों का आपके एडमिट कार्ड से, आपके आधार कार्ड से, आपके टेंथ के मार्कशीट से, मूल प्रमाण पत्र से, आपके कास्ट सर्टिफिकेट से, समझ गए, ये चारों चीज का स्पेलिंग बाय स्पेलिंग मैच किया जाएगा, कोई स्पेलिंग में तो मिस्टेक नहीं है। यदि दोस्तों स्पेलिंग में मिस्टेक है तो आप एफिडेविट बनवा सकते हैं, जिसमें स्पेलिंग में मिस्टेक है एफिडेविट बनवा सकते हैं। लेकिन यदि आपका सब कुछ ठीक है, एडमिट कार्ड पे नाम गलत है, यदि बोर्ड का ये गलती है तो आपको टेंशन नहीं लेना है। जिस भी स्टूडेंट का आपके नाम, पिताजी के नाम कुछ भी प्रॉब्लम है तो सब अपना अपना ठीक करवा लीजिए, हम आपसे यही बोलते हैं। रही बात ट्रेड टेस्ट का, तो दोस्तों ट्रेड टेस्ट जो है वह पचास मार्क का होने वाला है। ट्रेड टेस्ट में पच्चीस मार्क का पूछा जाएगा और पच्चीस मार्क का काम करवाया जाएगा। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट का एक एक प्रति फोटोकॉपी सबका करा लेना है और जितने फोटोकॉपी डॉक्यूमेंट है उस फोटोकॉपी डॉक्यूमेंट पर अपना सिग्नेचर कर देना है, समझ गए। और दोस्तों ओरिजिनल भी आप लोगों को साथ लेकर जाना है, समझ गए, ओरिजिनल भी आप लोगों को साथ लेकर जाना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट। यदि किसी भी स्टूडेंट का कोई प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पर देख लीजिए, ये नंबर है मेरा बेरासी बिरानवे बिरानवे सतासी इक्यानवे। कॉल मत कीजिएगा, समझ गए दोस्तों, कॉल मत कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा। कोई भी आपको यदि प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है डॉक्यूमेंट से संबंधित, समझ गए, तो आप लोग इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप के जरिए। और दोस्तों एक चीज बता दें, जिस भी स्टूडेंट का एसएसबी आरटीसी सुपौल में हुआ है, बिहार में, समझ गए, कहीं से भी यदि आप है तो इस नंबर पर आप मैसेज कर दीजिएगा, आपको कोई भी टेंशन, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ आने में नहीं होगी। जिस भी स्टूडेंट का एसएसबी आरटीसी सुपौल बिहार में हुआ है तो इस नंबर पर बेरासी बिरानवे बिरानवे सतासी इक्यानवे हमारे टीम का नंबर है, इस पर मैसेज कर दीजिएगा कोई भी इंफॉर्मेशन लेना हो तो। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट के बारे में हमने आप लोगों को बता दिया, कितने सारे डॉक्यूमेंट आपको लेकर आना है, एक एक प्रति फोटोकॉपी करा लेना है, बाकी कोई भी डॉक्यूमेंट आपसे ज़्यादा चेक नहीं किया जाएगा, तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है, तैयारी में लगे रहिए, हमारी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ है। और दस अप्रैल से क्या क्या होगा सेंटर पर इस चैनल पर मिल जाएगा। तो दोस्तों चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।